हेलो दोस्तों, आप सभी का आपका अपने YouTube channel में एक बार से फिर से स्वागत है। चलिए स्टार्ट करते हैं आज का अपना नेक्स्ट जो है क्लास, जो कि हम फर्स्ट क्लास में जो अपने हमने पीवाई क्वेश्चंस पढ़े थे, तो आज ये सेकंड क्लास है और आपके पीवाई क्वेश्चंस की सेकंड क्लास है डायरेक्शन डिस्टेंस में। तो इसी को आगे हम कंटिन्यू करते हैं। लास्ट करीब हमने करीब ट्वेंटी क्वेश्चंस डिस्कशन किए थे, तो उसी को आगे हम कंटिन्यू करते हैं। जैसे कि देखिए आपका पहला क्वेश्चन ट्वेंटी वन क्वेश्चन है, इसी को आगे जो हम यहाँ पे आगे बढ़ते हैं। जैसे कि देखिएगा आपको दिया है एक डाकिया डाक खाने की ओर लौट रहा था जो उसके जो उसके सामने उत्तर की ओर था। एक डाकिया डाक खाने की ओर लौट रहा था, है ना, तो डाकिया डाक खाने की ओर लौट रहा था, लौट रहा था जो उसके सामने उत्तर की ओर था। तो उत्तर की मतलब ऊपर की तरफ होगा, ठीक है, उत्तर की ओर था। जब डाकघर उसमें जब जब डाकघर उससे 100 मीटर दूर पर था, 100 मीटर दूरी पर था, 100 मीटर दूरी पर था, तो वह बाएँ मुड़ गया। जब उसका 100 मीटर दूरी पर था यहाँ से, तो यहाँ से क्या वो बाएँ मुड़ा। तो बाएँ आप देखो बाएँ की तरफ होगा, जब इसका राइट है तो बायां तो वो इधर होगा, तो इधर मुड़ा। इधर मुड़ने के बाद वो कितना गया, वह बाएँ मुड़ गया और शांति विला में अंतिम पत्र देने के लिए 50 मीटर चला। तो यहाँ से कितना चलना है उसको, 50 मीटर, और यहाँ पे है शांति विला, ये 50 मीटर इधर चला। देन उसके बाद देखिए फिर वह उसी दिशा में, फिर वह उसी दिशा में 40 मीटर चलता है और अपने दाएँ मुड़ता है। फिर से वह उसी दिशा में चलता है और अपने जो है, फिर वह उसी दिशा में 40 मीटर चलता है और अपने दाएँ मुड़ता है। तो इसका राइट ऊपर की तरफ को होगा, तो ऊपर कितना जाना है, 40। तो 40 वो ऐसे गया, उसी दिशा में बढ़ा और 40 राइट मुड़ गया, तो 40 आपका यहाँ पर होगा, ये 40 मीटर। उसके बाद देखिएगा अपने दाएँ मुड़ता है और 100 मीटर चलता है। अच्छा ये पहले आपको उसने ये बायां जो है आपको बाद में सबसे पहले इसी डायरेक्शन में आपको 40 और बढ़ना है, 40 आप और बढ़ेंगे यहाँ पे ही 40, 40 मीटर यहाँ से यहाँ तक, और फिर वो आप अपने राइट मुड़ता है और 100 मीटर जाता है, तो 100 मीटर वो यहाँ पर आ चुका होगा, 100 मीटर। देन अब वह डाकघर से कितनी दूर, कितनी मीटर दूर है, तो यहाँ से डाकघर से, डाकघर यहाँ पर था तो यहाँ से कितनी दूर है ये, तो ये दूर है आपका करीब करीब 40 और 50 कितना होता है आपका 90 मीटर, तो कितना होगा आपका 90 मीटर आंसर आ जाएगा। तो ए ऑप्शन जो आपका राइट होगा, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पे आगे बढ़ते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका, उसने बोला कि मनी, मनी पूरब की ओर मुख करके खड़ा है, वह अपनी घड़ी में समय देखता है, ठीक है। मनी जो है पूरब की ओर मुख करके खड़ा है, तो मान लीजिए उसका फेस कैसा है, ऐसे है पूरब की तरफ को, ठीक है। वह अपनी घड़ी में समय देखता है तो तीन बजे, तीन बजे का समय दिखाती है, तीन बजे का समय दिखाती है। तो घड़ी यदि देखें तो क्लॉक आपका देखिए कुछ क्लॉक ऐसे होता है, तो इसमें जो है यदि आप इसको एक्चुअल में घड़ी बन-, बनाएं तो कुछ आपका टाइम कुछ इस तरीके से होगा, ठीक है, तो कुछ टाइम आपका इस तरीके से होगा। तो घड़ी में कितने बचे, एक्चुअल में टाइम बजे हैं तीन, तो आपकी मिनट वाली घड़ी बारह पे होगी और घंटे वाली सुई आपकी तीन के सामने होगी एक्चुअल में। तो घड़ी का कहीं ना कहीं क्लॉक का आपका ये वाली कंडीशन आपकी रही होगी। ठीक है, तो आप देखिएगा तीन बजे का समय दिखाती है, घंटे और मिनट की सुई क्रम से किस दिशा की ओर इंगित करती है। देखिए घंटे वाली तो आपकी पूर्व को इंगित करती है और मिनट वाली आपकी करती है उत्तर को। तो कैसे करती है वे आपका <clears throat> पूर्व और उत्तर, तो पूरा उत्तर आपका सी ऑप्शन जो है आपका राइट होगा। ठीक है, चलिए नेक्स्ट आगे बढ़ते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका, एक खेल के मैदान पर देव कुमार, देव कुमार, नीतीश, अरुण, नीतीश बताए हुए उत्तर की ओर मुख करके खड़े हैं। कुमार अरुण दाएँ ओर 20-40 मीटर की दूरी पर है। सबका फेस कैसा है? तो उनका फेस है उत्तर। ऐसा बोला कि खेल के मैदान पर देव कुमार, नीतीश, अरुण और नीतीश बताए अनुसार उत्तर की ओर मुंह करके खड़े हैं। कुमार अरुण के दाएं ओर 40 मीटर की दूरी पर है। यदि अरुण को मैं यहाँ पे रखता हूँ, मान लीजिए अरुण आपका यहाँ पर है और अरुण जो है कुमार अरुण के राइट ओर, तो राइट होगा अरुण का इधर, तो राइट ओर कितना है वो 40 मीटर है। मान लीजिए 40 मीटर यहाँ पर है, कौन आपका कुमार। ठीक है, उसके बाद देखिएगा देव कुमार के दक्षिण में 40 मीटर की दूरी पर है। देव जो है, देव कुमार के दक्षिण में, कुमार का दक्षिण नीचे की तरफ को कहाँ पर है 40 मीटर, 60 मीटर है, सॉरी कितना है भाई यहाँ पे देव जो है कुमार की कितना है 60 मीटर दक्षिण में है, तो यहाँ पर होगा आपका देव। कौन होगा यहाँ पर आपका जो है देव होगा। उसके बाद देखिएगा आपको यहाँ मीटर दूरी पर है, नीतीश अरुण के पश्चिम से 25 मीटर की दूरी पर है। नीतीश जो है अरुण के पश्चिम में, तो अरुण का पश्चिम इधर होगा और कितना है 25 मीटर। कौन है नीतीश, यहाँ पे आ जाएगा आपका नीतीश। ठीक है तो डियर उसके बाद देखिए दिनेश देव के उत्तर में 90 मीटर की दूरी पे है। दिनेश जो है देव के 90 मीटर उत्तर में है दिनेश देव के, तो देव आपका ये रहा 60 मीटर यहाँ पे, तो 30 और ऊपर होगा, कौन होगा आपका यहाँ पे दिनेश, दिनेश। तो ये 30 आपका यहाँ पर हो जाएगा, 30 मीटर, टोटल होगा आपका 90, टोटल होगा 90 मीटर। ठीक है, 90 मीटर की दूरी पर। तो अब ये पूछा है कुमार के बाएं, कुमार के बाएं ओर जो व्यक्ति है उसके उत्तर पूर्व में कौन है। कुमार का बायां कौन होगा, कुमार का बायां इधर ही होगा, क्योंकि सबका फेस कैसा है ऊपर की तरफ को गया, नॉर्थ की तरफ को था, तो कुमार का बायां इधर होगा। कौन है अरुण और नीतीश, कौन है आपका, तो आपके पूछा उसके उत्तर पूर्व में कौन है, उत्तर पूर्व में तो कुमार के बाएँ ओर जो व्यक्ति है, कुमार के बाएँ ओर जो व्यक्ति है, उसके उत्तर पूर्व में, उसके उत्तर और पूर्व में कौन है? तो बाएँ ओर आपका अरुण है तो उत्तर में दिनेश है और पूर्व में कौन है आपका कुमार है। तो यहाँ पे देखो आपका क्या आ जाएगा तो उत्तर पूर्व उत्तर पूर्व कौन सा डायरेक्शन होगी आपकी? उत्तर पूर्व आपकी ये वाली डायरेक्शन होगी। तो इस डायरेक्शन में कौन आता है आपका? दिनेश। तो आंसर जो है आपका डी आपका राइट हो जाएगा। ठीक है? तो ये आपका जो है एक डायग्राम ही बनाना था, बस आपका आंसर इसमें इजीली आ जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन पे आगे बढ़ते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है ट्वेंटी फोर, इसका जरा बताएँ आंसर क्या होगा भाई आपका इसका? इसका आंसर बताओ आपका जो है क्या सही होगा। अब ये जो है आपका शैडो वाला क्वेश्चन हो सकता है, ठीक है? शैडो वाला जो होगा वो शैडो वाले टाइप का क्वेश्चन है, उसको आंसर देना आपको। देखिए इसमें बोलता है कि <clears throat> सुबह एक्स और वाई एक पार्क में एक दूसरे की ओर चल रहे हैं। जब एक दूसरे से मिलते हैं तो वाई की छाया सीधे एक्स के सामने पड़ती है, सीधे एक्स के सामने पड़ती है। तो एक्स किस दिशा में मुंह करके खड़ा है? तो जब उनकी सीधी एकदम स्ट्रेट छाया पड़ती है तो बिल्कुल सामने तो आप कब पड़ेगी, या तो उसका जो सुबह का समय है। तो आपको ये बताना है कि कौन सा जो है इसका समय आ रहा होगा, ठीक है। अब यहाँ पे देखिए आपकी चार डायरेक्शंस होती हैं, एक होती है उत्तर और एक होती है आपकी दक्षिण और पश्चिम, then और आपका पूर्व, ठीक। अब वो कहता है कि जो है सुबह का समय है और वो एक दूसरे के सामने चल रहे हैं। मान लीजिए सुबह का समय तो एक्स आपका इधर से आ रखा है और वाई आपका इधर से आ रखा है, ठीक है, सुबह का समय, और उसकी जो छाया बिल्कुल सामने पड़ती है, तो वाई की छाया सीधे एक्स के सामने पड़ती है। अब यदि मैं इनको ऐसे रखता हूं तो इनकी छाया कहीं ना कहीं लेफ्ट या राइट में जाएगी, बट उसकी सामने पड़ती है। तो हम अब ऐसे रख सकते हैं कि एक्स, उसने बोला था तो वाई की छाया एक्स के सामने पड़ती है, तो वाई की छाया कैसी पड़ती है, एक्स के सामने पड़ती है, तो एक्स का सामना ये होगा और वाई की छाया इधर आएगी। तो अब इनकी जो डायरेक्शन होगी वो कैसी होगी, क्योंकि सूर्य का जो उदय होगा वो सूर्य का उदय होने वाला है भाई आपका इस साइड में, क्योंकि सुबह का समय आपका इस साइड, क्योंकि सूर्य दो आपका ईस्ट साइड से होगा तो इसकी शैडो जो है आ रही, जो आपकी प्रकाश आ रहा होगा, लाइट जो आ रही होगी वो इधर से आ रही होगी, क्योंकि इसकी जो परछाई आएगी इस, इस वाई की, तो वो वाई की परछाई आपकी यहाँ पर ही बनने वाली है, एक्स के सामने बनेगी। और उसने ये बोला तो वाई की छाया सीधे एक्स के सामने पड़ती है। अब ये पूछा है तो एक्स की किस दिशा में मुंह करके खड़ा है, तो एक्स किस दिशा में मुंह करके खड़ा है, तो एक्स का फेस जो है वो है आपका पूर्व की तरफ को। कैसा है, पूर्व की तरफ को एक्स का फेस होगा, तो डी ऑप्शन जो है इसका राइट हो जाएगा, ठीक है। शैडो वाले क्वेश्चन ये आपसे पूछे गया था, लास्ट आपका जो आरआरबी एएलपी में पूछा गया था, ठीक है। नेक्स्ट इसका बताइए, देखिए इसमें आपको क्वेश्चन दिया क्वेश्चन नंबर 25।
इसमें बोला है कि एक व्यक्ति पूरब की ओर 10 किलोमीटर चलता है। एक व्यक्ति है, वो पूरब की ओर आपका 10 किलोमीटर चलता है। मान लीजिए 10 किलोमीटर वो जो यहाँ पे इधर को चला 10 किलोमीटर पूरब की ओर 10 किलोमीटर चलता है तथा दाईं ओर मुड़ जाता है, तथा वो दाईं ओर, अब इसका दायां किधर होगा, नीचे की तरफ़ होगा, दाईं ओर मुड़ जाता है और फिर आठ किलोमीटर चलता है, फिर आठ किलोमीटर चलता है। तो यहाँ तो मान लीजिए ये हम आठ किलोमीटर जो है वो चलता है। उसके बाद देखिए और फिर बाईं ओर मुड़ता है और छह किलोमीटर चलता है। अब इसका जो बायां होगा, बायां किधर होगा भाई, आपका बायां इधर होगा और कितना चलता है, छह चलता है, तो ये छह किलोमीटर होगा, ये छह किलोमीटर चलता है। वह व्यक्ति अब अपनी प्रारंभिक स्थिति किस दिशा में है, तो प्रारंभिक स्थिति आपकी ये थी, तो इस दिशा में कितना है वो, इस दिशा में ये यहाँ पर है, तो ये दिशा कौन सी होगी इसकी, ये दिशा होगी आपकी, देखिए ये होता है आपका नॉर्थ, साउथ और ईस्ट, तो ये कैसे आएगी आपकी साउथ एंड ईस्ट वाली डायरेक्शंस होगी। तो साउथ ईस्ट देखो आपको कहाँ पे दिया है, साउथ ईस्ट आपका डी ऑप्शन जो है आपका राइट हो जाएगा, दक्षिण पूर्व की तरफ को उसका जो है फेस होगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पे आगे बढ़ते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन आपका 26, इसका बताएँगे जरा प्लीज आपका जो है क्या इसका जो है सही आंसर आएगा। जैसे कि देखिए उत्तर की ओर मुख करके ऐश्वर्या घड़ी की सुई की दिशा में 45 डिग्री मुड़ती है। अब घड़ी की दिशा कैसी होती है, घड़ी की दिशा देखिए आपका ऐसे, आपका घड़ी की दिशा ये इस तरीके से होती है। उसने बोला उत्तर की ओर, वो वो पर्सन जो है कैसे आपका फेस उसका ऊपर की तरफ को था, मतलब नॉर्थ की तरफ को है। ऐश्वर्या घड़ी की सुई की दिशा में 45 डिग्री मुड़ती है। अब यदि मान लीजिए मैं आपको यहाँ पे देखो ये डायरेक्शन आपकी चार डायरेक्शन होती है, नॉर्थ देन साउथ वेस्ट और ईस्ट, ठीक है। और ये वो 45 डिग्री कैसे मुड़ती है आपका, 45 डिग्री वो ऐसे मुड़ती है, तो ऐश्वर्या यहाँ पर थी तो यहाँ से घूमेगी 45 डिग्री, तो आपका उसका फेस अब आ चुका होगा इस तरीके से, तो फेस अब उसका यहाँ पे आ चुका है, ये है आपका 45 डिग्री का कोण, ठीक। उसके बाद आगे देखिए, और फिर घड़ी की घड़ी की सुई की विपरीत दिशा में 135 डिग्री घूमती है। अब घड़ी की, अब वो यहाँ पर है, अब वो कंडीशन यहाँ पर है, अब यहाँ से 135 जाना तो 45 ये और 90 है, तो अब उसका फेस आ चुका होगा यहाँ पे ऐसा है। तो घड़ी की विपरीत दिशा कैसी होगी आपकी, घड़ी की विपरीत दिशा आपकी ऐसी होती है, ठीक है। तो घड़ी की विपरीत दिशा में वो अब आ चुकी है इस वाले वेस्ट साइड में, तो 135 डिग्री विपरीत दिशा में 135 डिग्री, और फिर पुनः घड़ी की सुई की दिशा में 180 डिग्री घूमती है, और घड़ी की घड़ी की दिशा में 180 डिग्री घूमती है, फिर से वो 180 डिग्री घूमती है, तो 180 डिग्री कहाँ पे आ चुका है उसका, बिल्कुल अब पूर्व की तरफ को जो है फेस होगा। तो लास्टली फाइनली आप ये देखेंगे तो उसका फेस, अब ये पूछा है कि अब अभी वह किस दिशा की ओर देखते हुए खड़ी हुई है, तो किधर है आपका, पूर्व की तरफ को होगा। तो आप इस तरीके से भी कर सकते थे इसको, एक तरफ लिखो एंटी क्लॉकवाइज एंटी क्लॉकवाइज और एक तरफ लिखो अपना क्लॉकवाइज। तो देखो आपका घड़ी की दिशा में कितना बढ़ रही है, वो घड़ी की दिशा में जा रही है आपका 45 डिग्री सबसे पहले, फिर घड़ी की विपरीत दिशा में जाती है 135 डिग्री, फिर घड़ी की दिशा में जाती है आपका कितना 180 डिग्री। यहाँ पे रखेंगे। अब देखो यहाँ से जैसे देखते हैं तो यहाँ पे देखो इनका समेशन 135 है और यहाँ से 135 करते हैं तो ये अपना कम करो इनमें से, तो इसकी वैल्यू कितनी बचेगी जब 135 मैंने कम कर दिया तो आपका देखो <clears throat> यहाँ पे आपका 45 बचेगा, तो ये आ गया आपका 90 डिग्री। कितना आएगा 45 बचेगा ना भाई, ये 90 डिग्री। तो आप इधर देखेंगे तो क्लॉकवाइज आपको जिस दिशा में है उस दिशा से 90 डिग्री मर जाओ। तो शुरू वाले स्टार्टिंग फेज क्या थी, उस स्टार्टिंग फेज की नॉर्थ थी, तो नॉर्थ से 90 डिग्री इधर आ जाएगी, तो 90 डिग्री बस इधर घूमना है आपको, कैसे क्लॉकवाइज 90 डिग्री घूमना है। तो बस ये आपको डायरेक्शन आप इस तरीके से भी कर सकते हैं शॉर्ट ट्रिक से, चाहे तो उस तरीके से भी कर सकते हैं, वो उसका फुल है, पर ये आपका उसका शॉर्ट ट्रिक है। एक तरफ एंटी क्लॉकवाइज लिखो और एक तरफ अपना क्लॉकवाइज, और क्लॉकवाइज की तरफ जिस तरफ वैल्यू बचती है ज़्यादा उसी तरफ को बस उसको घुमा देना जो स्टार्टिंग दिया। तो स्टार्टिंग में क्या था उत्तर, तो उत्तर से 90 डिग्री घूम जाओ तो आपका कौन सा जाएगा पूरा भी आ रहा है ये वाला जो हमने यहाँ पे घुमाया। तो सेम इस तरीके से आप क्वेश्चन को कर सकते हैं, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पे आगे बढ़ते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन आपका 27, इसका बताओ जरा आंसर अभी क्या इसका जो है सही आंसर हो सकता है। 27, राजन एक बिंदु से शुरू शुरू करता है और 200 मीटर की उत्तर की ओर चलता है, ठीक है। कोई एक पर्सन है वो यहाँ से शुरू करता है, ठीक है, मान लीजिए उसने उत्तर की तरफ को चला, उत्तर से स्टार्ट, उत्तर की राजन एक बिंदु से शुरू करता है और 200 मीटर उत्तर की ओर चलता है, तो यहाँ पे कितना चलता है 200 मीटर, ठीक है, 200 मीटर चलता है। और फिर वह बाएं मुड़ता है और 300 मीटर चलता है, फिर वह बाएं मुड़ता है और 300 मीटर चलता है, तो बायां किधर होगा, बायां उसका इधर होगा। फिर वह बाएं मुड़ता है और 300 मीटर मीटर चलता है, तो 300 मीटर वो आपका इधर चलता है, 300 मीटर, ठीक है, 300 मीटर चलता है। फिर वे अपने दाएँ मुड़ता है और चालीस, चार सौ मीटर चलता है, तो राइट किधर होगा 400, वो अब यहाँ पे आ चुका है आपका 400 मीटर चलता है, 400 मीटर चलता है। फिर वह बाएँ मुड़ता है और 1 किलोमीटर चलता है, फिर वो बाएँ मुड़ता है और 1 किलोमीटर चलता है, 1 किलोमीटर चलता है यहाँ पर कितना, 1 किलोमीटर, 1 किलोमीटर जो है वो अपना चलता है, 1 किलोमीटर चल चला। राजन का मुख अब किस दिशा में है, तो राजन का मुख किस दिशा को होगा आपका, उसका फेस है इस तरफ को, तो इस डायरेक्शन में कौन सा होता है आपका पश्चिम, तो बी ऑप्शन आपका जो है राइट हो जाएगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पे आगे बढ़ते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन आपका, सुनीता उत्तर की ओर 10 मीटर चल, चलती, 10 मीटर जो है सुनीता उत्तर की ओर 10 मीटर चलता है और फिर बाएँ वह बाएँ मुड़ता है, तो उत्तर की तरफ को कितना चलना है उसको 10, दस मीटर चलता है, ठीक है। देन दस मीटर चलता है यहाँ तक कंप्लीट। फिर वह बाएँ मुड़ता है और ग्यारह मीटर चलता है। फिर वह बाएँ मुड़ता है और अपना कितना चलता है, ग्यारह मीटर चलता है। फिर वह वहाँ से दाएँ मुड़ता है और अपना तेरह मीटर चलता है। दायां होगा तेरह तो तेरह आपका यहाँ पर आ चुका है, तेरह मीटर जाता है, तेरह मीटर चलता है। फिर से वह पुनः दाएँ मुड़ता है और पच्चीस मीटर चलता है, फिर से पच्चीस मीटर चलता है। तो पच्चीस मीटर राइट की तरफ होगा, इधर होगा, तो आपका पच्चीस मीटर करीब करीब यहाँ पे आ चुका है, पच्चीस मीटर। सुनीता का मुख अब किस दिशा में है? तो सुनीता का मुख होगा आपका पूर्व की तरफ को, तो ए ऑप्शन जो है आपका राइट हो जाएगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पे आगे बढ़ते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका, एक लड़की बिंदु एक्स से उत्तर की ओर सत्तर मीटर चलती है। मान लीजिए कोई बिंदु है एक्स पॉइंट आपका, मान लीजिए ये पॉइंट है आपका एक्स है, और वो उत्तर की तरफ कितना जाती है आपका, वो एक्स पॉइंट है और यहाँ से जाती है वो सत्तर मीटर, कितना, सत्तर मीटर उत्तर की ओर चलती है। फिर वह बाएँ मुड़ती है और डेढ़ सौ मीटर चलती है, बाएँ मुड़ती है और वो डेढ़ सौ मीटर जो है चलती है। बाएँ मुड़ेगी, इधर को मुड़, बाएँ मुड़ा और अपना डेढ़ सौ मीटर चलती है, डेढ़ सौ मीटर चलती है। फिर वह पुनः बाएँ मुड़ती है और सत्तर मीटर चलती है। फिर वह पुनः नीचे की तरफ को आ जाएगी। अब नीचे की तरफ को फिर से यहाँ सत्तर मीटर आ गई, क्योंकि बायां नीचे की तरफ को होगा, सत्तर मीटर चलती है। फिर से वह बाएँ मुड़ती है और फिर से वह बाएँ मुड़ती है और नब्बे मीटर चलती है। अब यहाँ से फिर से बाएँ मुड़ती है और नब्बे मीटर चलती है, तो बायां इधर होगा इसका, तो यहाँ से आपका मान लीजिए सत्तर नब्बे मीटर वो यहाँ पर आ गई, ठीक है, नब्बे मीटर, नब्बे मीटर चलती है। फिर से वह दाएँ मुड़ती है, फिर से वह दाएँ मुड़ती है और सौ मीटर की दूरी चलती है। फिर से वह राइट मुड़ती है। अब राइट कैसा होगा, राइट इसका नीचे की तरफ ऊपर की तरफ, तो नीचे होगा राइट, कितना चलती है वो सौ मीटर चलती है। तो मान लीजिए ये सौ मीटर है, सौ मीटर चलती है। अंत में वह बाएँ मुड़ती है, अंत में वह बाएँ मुड़ती है और बिंदु जेड तक पहुँचने के लिए साठ मीटर चलती है। तो अंत में वह कैसे बाएँ मुड़ती है, तो बाएँ किधर होगा उसका इधर होगा, तो कहीं ना कहीं वो यहाँ पे आ चुकी है, साठ मीटर आ चुकी है। और अब कितना है जेड बिंदु पर। तो आप पूछा है बिंदु जेड बिंदु एक्स से कितनी दूर और किस दिशा में, बिंदु बिंदु जेड जो है बिंदु एक्स से, तो बिंदु जेड जो बिंदु एक्स से किस दिशा में है भाई, नीचे की तरफ को, सबसे पहले तो दक्षिण में। और यहाँ पे देखो ये आपका कितना है आपका, देखो यहाँ से ये नब्बे ही तो है भाई, ये नीचे नब्बे ही तो आ रखा है, तो कितना होगा आपका नाइन्टी। तो यहाँ से देखो कितना है टोटल, सॉरी यहाँ से कितना सौ है ना, ये यहाँ से लेकर यहाँ तक कितना है आपका सौ है, तो यहाँ से यहाँ तक सौ जाएगा कैसे, साउथ में, तो सौ मीटर साउथ। ऑप्शन आपका जो है डी आपका ऑप्शन जो है राइट होगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पे आगे बढ़ते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका, जानवी अपने घर से निकलकर पश्चिम की ओर 45 मीटर चलती है। अपने घर से निकली और पश्चिम की ओर चलती है। मान लीजिए पश्चिम उसका घर यहाँ पर है और पश्चिम की ओर चलती है, कितना चलती है, 45 मीटर। यहाँ पे 45 मीटर चलती है। फिर से वह 45 मीटर यहाँ तक चलती है। फिर से वह दाएँ मुड़ती है और 32 मीटर चलती है। अब इसका राइट होगा ऊपर की तरफ को, तो ऊपर को चलती है 32 मीटर। कितना, 32 मीटर।
बत्तीस मीटर चलती है, फिर से वह है, फिर से वह दाएँ मुड़ती है और अट्ठासी मीटर चलती है, फिर से वह राइट मुड़ती है और अट्ठासी मीटर चलती है। तो राइट आपका इधर होगा तो अट्ठासी मीटर यहाँ पर चली वो, अट्ठासी मीटर चल रही, अट्ठासी मीटर चलती है। उसके बाद वह दाएँ मुड़ती है, दाएँ मुड़ती है और पचास मीटर चलती है। फिर से नीचे की तरफ़ को आना तो राइट आपका करीब करीब यहाँ पे आ चुका होगा पचास मीटर पचास मीटर चलती है। अंत में वह पुनः दाएँ मुड़ती है और तैतालीस मीटर चलती है। कितना? 43 मीटर चलती है। कितना चलती है? 43 मीटर चलती है। तो यहाँ पे 43 मीटर इधर को चलेगी, 43 मीटर चलती है। अब वह अपने घर से कितनी दूर किस दिशा में है? अपने घर से कितनी दूर और किस दिशा में? नीचे की तरफ़ होगी सबसे पहले तो साउथ आएगा। देखिए आपका ये भी खत्म, ये भी खत्म, घर और इसका यहाँ पर है। अब देखो यहाँ से कितनी दूर है, तो यहाँ पे देखते हैं यदि हमारा 40 तो आपका देखिए 45 और 43 तो कितना होगा आपका? 88 ही होगा। ठीक है, इनका समेशन तो बिल्कुल सही है, बट नीचे की तरफ़ देखते हैं तो बत्तीस, पचास में से बत्तीस कम कर दो भाई, हम पचास में से बत्तीस कम करेंगे तो कितना आएगा भाई आपका? देखिए एट और आपका सीधा सा आपका कितना बचेगा आपका भाई? वन, तो अट्ठारह जाएगा तो कितना होगा? अट्ठारह। तो अट्ठारह सिर्फ़ ए ऑप्शन में दिया है साउथ की तरफ़ को, अट्ठारह मीटर साउथ में जो है इसका आंसर आपका सही हो जाएगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका, विकास ने एक बस स्टॉप से बस पकड़ी, बस ने पश्चिम की ओर 50 मीटर की दूरी तय की। विकास ने एक बस स्टॉप से बस पकड़ी, बस ने पश्चिम की ओर कितना चलना शुरू किया? पश्चिम की ओर चला वो कितना? 50 मीटर, 50 मीटर की दूरी तय करती है, दूरी तय करती है। फिर से वह दाएँ मुड़ती है और 70 मीटर की दूरी करती है। फिर से वह दाएँ मुड़ती है सत्तर मीटर, तो मान लीजिए सत्तर मीटर उसका आपका यहाँ पे आता है, सत्तर मीटर ही आया, सत्तर मीटर। फिर से वह बाएँ मुड़ती है और पंद्रह मीटर चलती है, तो पंद्रह मीटर आपका मान लीजिए यहाँ पर आता है पंद्रह मीटर, पंद्रह मीटर यहाँ तक कंप्लीट पंद्रह मीटर। फिर से वह पुनः बाएँ मुड़ती है और तीस मीटर चलती है, फिर से पुनः बाएँ मुड़ती है, तो बाएँ कितना होगा आपका? नीचे की तरफ को होगा। अब ये तीस मीटर नीचे की तरफ को आ रखी है, तीस मीटर यहाँ पे आती है, तीस मीटर, तीस मीटर है ना, तीस मीटर। वह फिर से पुनः बाएँ मुड़ती हुई पैंतीस मीटर चलते हैं, फिर से आपको लेफ्ट मुड़ना है, तो आपका लेफ्ट किधर होगा भाई? लेफ्ट आपका इधर होगा, और कितना चलती है? पैंतीस, तो पैंतीस आपका मान लीजिए यहाँ पर आता है, ये पैंतीस है, ये कितना है? पैंतीस मीटर, पंद्रह और बीस और आपका जुड़ गया, तो पैंतीस मीटर आ गया यहाँ तक, ठीक, पैंतीस मीटर चलती है। फिर से वह दाएँ मुड़ती है और दस मीटर चलती है, फिर से वह दाएँ मुड़ती है और दस मीटर चलती है, फिर से वह दाएँ मुड़ती है और दस मीटर चलती है, तो दस मीटर वो दाएँ, अब दाएँ नीचे की तरफ होगा तो दस मीटर आपका नीचे की यहाँ पे आ गया दस मीटर। देखो यहाँ पे पंद्रह, ये कितना है? बीस और दस आपका चालीस, तो आपका यहाँ पे बचता है, तो इसको वैल्यू थोड़ा सा मैं नीचे कर देता हूँ, ये आपको जैसे समझ में आ जाए। तो ये कितना आपका यहाँ पे पचास था, ये कितना है? पचास मीटर, ठीक है, ये सत्तर है। तो आपको दस नीचे चले तो आपका ये थोड़ा सा वैल्यू और यहाँ पे अलग, इसको थोड़ा सा और आपको जो है यहाँ पे कर लो, ये दस मीटर है। उसके बाद देखिए दस मीटर होगा, अंत में वह बाएँ मुड़ती है और तीस मीटर चलती है। अंत में वह बाएँ मुड़ती है और तीस मीटर चलती है तो बाएँ किधर होगा आपका, इधर होगा, तीस मीटर आपका इधर चलती है। तो आप पूछा है चलकर पहुँचती है, मीटर चलकर स्कूल पहुँचती है, स्कूल से बस स्टॉप कितनी दूर और किस दिशा में है, स्कूल से बस स्टॉप कितनी दूर और किस दिशा में है। तो यहाँ पे देखो भाई, आपके यदि बात करते हैं तो टोटल यहाँ से कितना है, पैंतीस है, और ये कितना था आपका पचास, ठीक है, ये कितना था आपका पचास। तो आपका देखो यहाँ से पैंतीस, पंद्रह और दस, टोटल कहीं ना कहीं बिल्कुल वो स्टॉप पे यहाँ पे पहुँच चुकी है। कहाँ पर है, बिल्कुल वो यहाँ पे पहुँच चुकी है, क्योंकि यहाँ से यदि बात करते हैं तो टोटल देखो यहाँ से तक कितना पैंतीस, ठीक है, टोटल है आपका ये पैंतीस, भाई पंद्रह आपका यहाँ पे खत्म, ठीक है, और फिर इससे आगे चलती है वो, यहाँ से आगे आगे बढ़ती है तो टोटल यहाँ से कितना है पैंतीस है, तो पंद्रह ये तो बचा यहाँ से यहाँ तक का डिस्टेंस कितना बचा भाई आपको, यहाँ से यहाँ तक का डिस्टेंस मिला आपको बीस, तो बीस, तो पहले कहीं ना कहीं ये आपसे आगे, तो इससे आगे तो कहीं ना कहीं कंडीशन आपकी इसी की आ रखी है, तो बीस और दस, तो ये कंडीशन बिल्कुल इसके एग्जैक्ट पहुँच चुकी होगी, ये वाली जो वैल्यू होगी ये बिल्कुल इसके रेफरेंस में आ जाएगी, ये वाली डिस्टेंस। तो आपसे पूछा है स्कूल से बस स्टॉप कितनी दूर और किस दिशा में है, तो आपका स्कूल आपका यहाँ पर है, ठीक है, और बस स्टॉप आपका यहाँ पर था, तो ये पूछा है किस दिशा में, स्कूल बस स्टॉप से, तो ऊपर की तरफ को होगा, तो ऊपर की तरफ को आता आपका उत्तर, तो सबसे पहले देखिए उत्तर आपको कितना तीस मीटर, तो तीस मीटर आपका कहाँ जाएगा, तीस मीटर आपका उत्तर की तरफ को आ जाएगा, बी ऑप्शन जो है आपका राइट हो जाएगा, ठीक है। नेक्स्ट क्लास, नेक्स्ट क्वेश्चन पर आगे चलते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए आपको दिया है, बिंदु एक्स से एक व्यक्ति पूरब की ओर 45 मिनट चलता, बिंदु एक्स से, बिंदु एक्स से एक व्यक्ति पूरब की ओर 45 मीटर चलता है। मान लीजिए बिंदु एक्स है तो एक्स से यहाँ से चलता है वो पूरब की कितना 45 मीटर, 45 मीटर चलता है, फिर वह बाएँ मुड़ता है और 40 मीटर चलता है, फिर वह अपने बाएँ मुड़ता है, तो बाएँ की तरफ ऊपर की तरफ को होगा तो कितना चलता है वो 40 मीटर चलता है, 40 मीटर च, चलता है, फिर से वह दाएँ मुड़ता है और 90 मीटर चलता है, फिर से राइट चढ़ता है तो कितना 90 मीटर चलता है, यहाँ पे 90 मीटर, 90 मीटर चलता है, फिर वह पुनः दाएँ मुड़ता है और 60 मीटर चलता है, फिर से पुनः वह जो है दाएँ मुड़ता है तो दाएँ कितना होगा देखिए पुनः 90 मीटर तक होगा कंप्लीट, फिर उसके बाद वह फिर पुनः दाएँ मुड़ता है और साठ मीटर चलता है, तो 60 मीटर आपको नीचे आना है, 40 था तो 20 आपका करीब करीब ये 60 मीटर आ चुका है।
साइड अंत में वह दाएँ मुड़ता और बिंदु वाई तक पहुँचता है। बिंदु वाई तक पहुँचता, पहुँचने के लिए 135 मीटर अंत में वह कहाँ पे चलता है? अंत में वह दाएँ मुड़ता है और एक वाई तक पहुँचने 135 मीटर चलता है। तो यहाँ तक, यहाँ से यहाँ तक वो यहाँ पे आ चुका है और यहाँ पे आ चुका है वाई पर। तो यहाँ से यहाँ तक की डिस्टेंस पूछी होगी, सीधी सी बात है। तो अब पूछा है बिंदु वाई से बिंदु एक्स कितनी दूर है, बिंदु वाई से बिंदु एक्स कितनी दूर है। टोटल ये कितना है? 135 है, 135। अब देखो ये कितना है आपका 60 और ये कितना था 40, तो ये बचा आपका 20, ये कितना बचा आपका 20, 20 मीटर। और बिंदु एक्स से बिंदु वाई से बिंदु एक्स कितनी दूर किस दिशा में है, तो ऊपर की तरफ का तो 20 मीटर उत्तर की तरफ को होगा, तो बी ऑप्शन जो है इसका राइट आ जाएगा। ठीक है, चलिए, क्योंकि उसका जो फेस होगा वो ऐसे ऊपर की तरफ को है। ठीक है, आई होप आपको समझ में आया होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ आगे बढ़ते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका, रमेश दक्षिण, रमेश जो है दक्षिण पश्चिम की दिशा की ओर मुख करके खड़ा है। तो रमेश का जो फेस है वो दक्षिण, देखिए आपको मैंने सब डायरेक्शंस बताई थी कि सब डायरेक्शंस आपकी होती हैं, ये आपका नॉर्थ है, ये आपका जो है साउथ, वेस्ट देन ईस्ट. अब इसकी सब डायरेक्शन देखिए नॉर्थ एंड ईस्ट होती है, इसकी सब डायरेक्शन साउथ ईस्ट होती है और इसकी साउथ टू वेस्ट होती है, और देन इसकी जो सब डायरेक्शन होती है वो नॉर्थ टू वेस्ट होती है। ये इनकी सब डायरेक्शन है। अब सब डायरेक्शन के साथ में आपको उमेश दिया है, उमेश जो है दक्षिण पश्चिम को सामना देख रहा है, तो दक्षिण पश्चिम आपका इस तरफ को है, तो ये वाली कंडीशन बताई गई है। तो उमेश जो है दक्षिण पश्चिम, तो मान लीजिए आपका जो फेस है अब उसका फेस ऐसे है, ऐसे चल रहा है और कितना है वो मुँह करके खड़ा, मुँह करके खड़ा है, वह 90 डिग्री दक्षिणावर्त मुड़ता है, मुँह करके खड़ा था, वह वहाँ से क्या करता है 90 डिग्री घूमता है। तो 90 डिग्री जब घूमेगा और दक्षिणावर्त घूमेगा तो दक्षिणावर्त कैसे घूमता है ऐसे, तो मतलब ऊपर की तरफ को घूमेगा, तो कैसे फेस आ चुका होगा उसका फेस अब ऐसे आ चुका होगा। ठीक है, तो फेस कैसे आ चुका उसका इस तरफ को होगा दक्षिण। उसके बाद वह 135 डिग्री दक्षिण घूमता है, फिर से 135 डिग्री घूमता है, तो यहाँ पे वो उसका फेस यहाँ पर है भाई, फेस अब उसका यहाँ पर आ चुका है, यहाँ से 135 जाना है, तो 135 देखिए 90 ये और 45 ये, तो आपको उसका फेस जो है वो बिल्कुल कैसा आ चुका होगा, वो बिल्कुल स्ट्रेट आ चुका होगा, क्योंकि वो 135 ऐसे घूमा आपका क्लॉकवाइज दिशा में। पहले आपका क्या था वो ऐसे फेस था, फिर वो 90 डिग्री गया तो उसका जो है यहाँ पे था उसका फेस ऐसे, फिर उसे वो इधर को घुमा फिर इधर घुमा, क्लॉकवाइज जा रहा है। अंत में वह 90 डिग्री वामावर्त मुड़ता है, अंत में वह 90 डिग्री वामावर्त घूमता है, तो 90 डिग्री ऊपर की तरफ को बढ़ना है, तो ऊपर की तरफ को यहाँ पर ऐसे आपको 90 डिग्री है, तो 90 डिग्री आपका यही तो होगा। तो अब उसका फेस कैसे उत्तर की तरफ को होगा, तो बी आपका जो है राइट होगा।
चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ आगे बढ़ते हैं। एक फूल की दुकान से बाहर निकलकर जया उत्तर की ओर 100 मीटर चलती है। तो मान लीजिए वो 100 यहाँ से चलती है, 100 मीटर उत्तर की तरफ चलती है, 100 मीटर, ठीक है, 100 मीटर जो है वो उत्तर की तरफ को चलती है, 100 मीटर। दोबारा से बना लेते हैं, ये आपका यहाँ से ऊपर की तरफ को जाएंगे तो आपका कितना होता है 100 मीटर, ये उत्तर की तरफ को होता है, 100 मीटर जो है वो उत्तर की तरफ को होता है, ठीक है। 100 मीटर ऊपर की उत्तर को चलता है, फिर से वह दाएं मुड़ता है, फिर से दाएं मुड़ता है, 45 मीटर, 45 मीटर चलता है। राइट मुड़ेगा तो राइट कैसे होगा, राइट इस, इस साइड होगा तो कितना चलेगा वो 45 मीटर, कितना 45 मीटर, ये 100 मीटर है और ये कितना आपका 45 मीटर, ठीक है, 45 मीटर। वह पुनः दाएं मुड़ता है, वह पुनः राइट मुड़ता है और 175 मीटर चलता है, फिर से राइट चलता है, तो राइट नीचे की तरफ को होगा तो कितना चलता है पिछहत्तर, एक सौ पिछहत्तर चलता है, तो 175 आपका आता है यहाँ पर 175 मीटर, 175 मीटर चलता है। फिर से वह बाएं मुड़ती है और 50 मीटर चलती है। अब बायां किधर होगा, देखिए जब इस साइड आएंगे तो इस साइड आपका राइट होगा और इस साइड लेफ्ट होगा, तो इस साइड जाता है वो 50, कितना आपका 50 मीटर चलता है, 50 मीटर कितना चलता है वे 175 चलने के बाद 50 मीटर चलती है। एक बार फिर से वह बाएं मुड़ती है और 75 मीटर चलती है, फिर से वो 75 मीटर चलती है तो वो यहाँ पर पहुंच जाती है, 75 है आपका, 75 मीटर, ये रहा 75 मीटर चलकर एक टी स्टॉल तक पहुंच जाती है। फूल की दुकान और टी स्टॉल के बीच कितनी दूरी और किस दिशा में है, तो देखो भाई सब यहाँ से स्टार्ट करा था और यहाँ से यहाँ तक की डिस्टेंस देख लो क्या है। तो उसने पूछा फूल की दुकान, तो फूल की दुकान और टी स्टॉल, आपका फूल की दुकान ये रही और टी स्टॉल की दुकान जो है कितनी दूर, तो कितनी दूर और किस दिशा में है, तो दिशा हो गया आपकी पूर्व, और ये डायरेक्शन देखो कितना है 45, भाई यहाँ से यहाँ तक देखो तो 45 आपको और ऐड करने पड़ेंगे इसमें, तो 45 और 50 कितना हो गया आपका 95, तो 95 मीटर हो जाएगा, कौन सा पूर्व की तरफ को, तो सी ऑप्शन आपका जो है राइट होगा, सी ऑप्शन जो है आपका राइट होगा, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पर आगे बढ़ते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन आपका, चार मकान ए बी सी डी एक ही कॉलोनी में स्थित है, मकान ए मकान डी के उत्तर में है, मकान ए जो है वो मकान डी के कहाँ पर है, मकान डी के उत्तर में है, तो मैं यहाँ लिखता हूँ डी, तो डी के कहाँ पर उत्तर में है आपका ए, ठीक। मकान ए मकान डी के उत्तर में है 300 मीटर, तो यहाँ पे जो डिस्टेंस है इनके में कितनी है 300 मीटर है।
दूरी पर स्थित है। मकान सी मकान बी के पूर्व में है। मकान सी जो है मकान बी के पूर्व 400 मीटर पूर्व की दूरी पर स्थित है। मकान ए मकान बी के दक्षिण में है। मकान ए जो है मकान बी के दक्षिण में है। तो आपको यहाँ पे लिख देता हूँ मैं डी, और इनके बीच में ये 300 मीटर की डिस्टेंस है, ये आता है ए, और ए जो है वो किसके, बी के दक्षिण में है। तो बी आपका यहाँ पर होगा तभी जाके ए दक्षिण में आ जाएगा। कितना है, 300 मीटर। उसके बाद बोला है, इससे पहले ये बोला था कि मकान सी जो है वो मकान बी के पूर्व में है, तो बी का पूर्व इधर होगा और ये कितना है आपका 400। यहाँ पे है कौन, ये है आपका सी, ठीक है। उसके बाद देखिए यहाँ तक आपका कंप्लीट हो चुका है। उसके बाद देखिए मकान डी मकान बी के सापेक्ष की दिशा में है। मकान डी जो है मकान बी के सापेक्ष की दिशा में है, तो भाई एक तो नीचे की तरफ ही तो है, साउथ में ही तो है, तो सी ऑप्शन जो है आपका राइट हो जाएगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पर आगे बढ़ते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका थर्टी सिक्स का बता, बिंदु एल बिंदु निकालो जरा इसका आंसर। बिंदु एल से शुरू करते हुए एक व्यक्ति दक्षिण की ओर 125 मीटर चलता है। बिंदु एल से शुरू करते हुए, मान लीजिए कोई पॉइंट एल है और वहाँ से शुरू करता है दक्षिण की तरफ को जाता है 125 मीटर, 125 मीटर चलता है। फिर से वह बाएँ मुड़ता है और कितना चलता है, 70 मीटर। बाएँ, आप बायां किधर होगा भाई, बायां होगा आपका इधर, और ये 70 मीटर चलता है, मान लीजिए 70 मीटर चलता है। वहाँ से वह बाएँ मुड़ता है और 80 मीटर चलता है, वहाँ से वह बाएँ मुड़ता है और 80 मीटर चलता है, तो 80 मीटर आपका यहाँ पर चल गया। उसके बाद वह बाएँ मुड़ता है और 115 मीटर चलता है, बायां होगा 115, तो 115 आपका यहाँ पर आ चुका होगा, 115 मीटर ऐसे चलता है। यहाँ तक हो गया। अंत में वह दाएँ मुड़ता है और एम बिंदु पर पहुँचने के लिए 45 मीटर चलता है, तो दायां होगा ऊपर की तरफ और 45 मीटर उसको और जाना है, 45 मीटर उसको और जाना है, तो 45 मीटर मान लीजिए वो यहाँ पर चलता है, 45 मीटर दाएँ चलता है और यहाँ पे पहुँचता है एम बिंदु पर। यदि मैं 80 और 45 को जोड़ता हूँ तो आपका आता है भाई, आपका कहीं ना कहीं इससे कहीं ऊपर पहुँच चुका होगा, इससे वो ऊपर पहुँच चुका होगा। तो <clears throat> आपको बताना है इसकी कंडीशन, ठीक है। तो उसने बोला कि बिंदु बी से बिंदु एम कितनी दूर की दिशा में है, ठीक है। तो 45 मीटर चलता है और ये कितना है डिस्टेंस टोटल है 125। तो यदि मैं इनको थोड़ा सा इस, इस वाली इस वाली लाइन को थोड़ा सा और अप कर लूँ, क्योंकि ये लाइन है आपकी, ये एल है, और इस लाइन को थोड़ा सा और बढ़ा लेता हूँ मैं, है ना, ये क्योंकि ऊपर तक आ जाएगा यहाँ तक, तो ये एम पॉइंट आ गया और यह है 125। तो यदि मैं इनको जोड़ूं, ये कितना आपका 45 तो यदि मैं 45 और प्लस 80 को ऐड करते हैं तो कितना आता है भाई? 125 आता है। और ये वाली डिस्टेंस यहाँ से यहाँ तक की डिस्टेंस कितनी आपकी? 125 ही तो है। तो टोटल 125। अब इनके बीच में जो डिफरेंस है वो कितना है भाई? यहाँ से यहाँ तक देखो ये कितना है आपका, ये है 115 और टोटल यहाँ से 70 है। तो ये आपकी जो डिस्टेंस आ गई ये कितने आ गए आपके पास? 45। कितने आ गए आपके पास? 45 आ गई है, ठीक है। ये कितने आ गए आपके पास? 45। तो ये आपका देखो 45 आना है, 90 भी, ये भी खत्म, ये भी खत्म, सबसे पहले 45 आएगा। अब पूरा हुआ गया हिस्ट्री देखो, बिंदु एल से बिंदु एम कितनी दूर है, बिंदु एल से बिंदु एम कितनी दूर है भाई? तो पश्चिम की तरफ को सीधा सा पश्चिम की तरफ को आएगा, तो सी ऑप्शन इसका जो है राइट हो जाएगा, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पे आगे बढ़ते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका ये थर्टी सेवन, इसका बताओ जरा थर्टी सेवन का जो है क्या सही आंसर होगा। थर्टी सेवन का जो आपका आंसर जो है भाई क्या सही होगा, इसका बताओ जरा। इसको आप इजीली भी निकाल सकते हैं, ठीक है। मकान, पाँच मकान पी क्यू आर टी एक कॉलोनी में स्थित है। टी क्यू के पूर्व में पचास मीटर है। टी जो है वो क्यू के पूर्व में जो है कितना है? चालीस मीटर है। चालीस मीटर कहाँ है? टी है पूर्व में। Then P Q के दक्षिण में है। पी जो है वो क्यू के दक्षिण में है। पी जो है क्यू क्यू के दक्षिण में है, वो पोजीशन आपकी तीस मीटर है। Then आगे बढ़ते हैं, तीस मीटर है तो होगा। आर क्यू के पश्चिम में चालीस मीटर की दूरी पे, आर जो है वो क्यू के पश्चिम में चालीस मीटर की दूरी पर है आर। Then Q S के दक्षिण में पैंतीस मीटर है, तो एस के दक्षिण में कहाँ है? पैंतीस मीटर है। Then तो आर टी के सापेक्ष की दिशा में, आर जो है वो टी के सापेक्ष की दिशा में है, तो वो है भैया आपका पश्चिम में, तो ए ऑप्शन जो है आपका राइट हो जाएगा। चलो नेक्स्ट क्वेश्चन पे आगे बढ़ते हैं। बी सुबह की सैर कर रही थी, वह एक बिंदु से चलना शुरू करती है और पूर्व की ओर 50 मीटर चलती है। सुबह की समय सैर कर रही थी तो भाई सुबह के समय और पूर्व में चलती है, कितना चलती है? 50 मीटर। Then फिर से वह राइट मुड़ती है तो 30 मीटर चलती है, 30 मीटर आपकी राइट आ गई नीचे की तरफ को। Then पुनः दाएँ मुड़ती है और 50 मीटर चलती है। अब राइट की तरफ होगा 50, तो वो यहीं पे आ चुकी है, 50 मीटर चलती है। Then 50 metre चलती है, वह अंत में बाएँ मुड़ती है और 10 मीटर चलती है। अंत में वह है बाएँ मुड़ती है। अब बायां किधर होगा देखो, उसका राइट होगा ऊपर, राइट होगा इधर और राइट लेफ्ट होगा इधर, तो इधर आपका चलती है 10 मीटर, 10 मीटर चलती है। अब रुक जाती है। वह मूल बिंदु से कितनी दूर की दिशा में, तो मूल बिंदु आपका ये रखा, ये, ये आपका टोटल कितना तीस और ये दस तो चालीस हो गया, तो टोटल चालीस मीटर होगा। आंसर सी आपका जो है राइट हो जाएगा भाई। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका थर्टी नाइन।
तो ये भी आपका इजी क्वेश्चन है, इसको आप जो है, अब ये दो क्वेश्चन मैं आपको होमवर्क दे रहा हूँ, आप लोग जो है इसका आंसर बताना, आपको मैं करा चुका हूँ इस तरह क्वेश्चन तो आपको ये होमवर्क क्वेश्चन है, एक तो थर्टी नाइन ये आप होमवर्क में करेंगे, ये आपका होमवर्क क्वेश्चन है, ये आपको एक बार ट्राई करेंगे खुद से तो आपको ये होगा। नेक्स्ट दूसरा क्वेश्चन आपका फोर्टी, ये भी आपका जो है होमवर्क है, इसको भी आप होमवर्क में करेंगे, ये क्वेश्चन भी आपसे होगा बिल्कुल, ठीक है। तो आप नहीं होगा तो आप जो है कमेंट सेक्शन के माध्यम से आप मेरे को पूछेंगे कि आपसे यदि सॉल्यूशन नहीं आता है, ठीक है। तो आप लोग जो है इनका जरा प्लीज़ आंसर जरूर निकालेगा। अब चलो मैं जरा इनका आंसर भी टिक कर देता हूँ, यदि आपको इनका आंसर की लॉजिक है तो आंसर भी आप निकालेंगे प्लीज़। यदि मैं आपका थर्टी नाइन का आंसर देखूँ तो थर्टी नाइन का आंसर आपका देखो सी आएगा, और इसका सी ये वाला आंसर आने वाला है, और इसके बाद जो है फोर्टी का भी आपका सी आ जाएगा, ठीक है। ये मैंने आपको आंसर बताया, आपको उसको सोल्यूशन निकालना क्या ये आपका आंसर आता नहीं। और रही पीडीएफ की बात, तो पीडीएफ भी आपको जो है आपके जो Telegram channel है उस पर आपको प्रोवाइड हो जाएगी। और एक मेरा आपका अपना ही एक Telegram channel है reasoning, reasoning with Vinod sir, ठीक है। तो आप उसको भी आप सर्च कर सकते हैं, तो वह भी आपको मिल जाएगा। तो आपका जो टेलीग्राम मेरा चैनल है एक है आपका मेरे नाम से बना हुआ है Reasoning विद विनोद सर, ठीक है। तो आप इसको सर्च करेंगे टेलीग्राम पे तो आपको मिलेगा, और मेरा उस पर फोटो भी लगा हुआ है, ठीक है। तो आपको यहाँ पे इसको ज्वाइन कर लेना, ठीक है। तो आपको जो पीडीएफ है आपकी, ये पीडीएफ आपको जो है मिल जाएगी, ठीक है। तो अभी इस क्लास को यहीं पे एंड करते हैं, फिर मिलते हैं नेक्स्ट क्लास के साथ में आपको और नेक्स्ट टॉपिक की। तो अभी इस क्लास को यहीं पे एंड करते हैं, मिलते हैं नेक्स्ट क्लास में, तब तक के लिए बाय बाय, जय हिंद, जय भारत दोस्तों।